National multidimensional poverty index को कैलकुलेट करने के लिए AF यानी कि Alkire Foster Methodology यूज होती है, that was given by Sabina Alkire and James Foster. इसकी अप्रोच में health services, education services and even living standard as a dimension भी कंसीडर्ड किए जाते हैं। इसको कैलकुलेट को दो रेंज में ये कैलकुलेट होता है, that is first is the poverty cut off and second is the dimensional cut off. Poverty cut off ये डिफाइन करता है कि एक पुअर कितने डायमेंशन से डिप्राइव्ड हो रहा है तो उसका मतलब क्या होता है, एंड सेकंड ये बताता है कि एक पुअर कितने डायमेंशन से डिप्राइव्ड होगा कि वो एक मल्टी डायमेंशनल पुअर कंसीडर्ड किया जाएगा। अगर इसका हम एप्लीकेशन समझते हैं तो it has been used to give a overall picture of the poverty, क्योंकि ये ये भी बता रहा है कि इंसिडेंस कितना है, कि एक डायमेंशन में कितने लोग डिप्राइव्ड है एंड वो डिप्राइवेशन की इंटेंसिटी क्या है। अगर हम इसका यूज समझते हैं तो it has been used in the policy making. Why? Because ये कॉम्प्रिहेंसिव एनालिसिस दे रहा है ऑफ poverty कि कौन से फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल है फॉर इंक्रीज इन poverty. अब जो फैक्टर्स हमें पता चल गए हैं तो एक टारगेटेड इंटरवेंशंस कर सकती है सरकार कि कौन से सेक्टर में ज्यादा टारगेट करने की जरूरत है कि हम poverty जल्द से जल्द इरेडिकेट कर पाए, एंड ये दोनों मिलके सरकार को एक पॉलिसी गाइडलाइन बनाने के लिए हेल्प करते हैं to ultimately eradicate the poverty in India.